सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं tecno के न्यू अपकमिंग स्मार्टफोन के बारे में, जो कि आपको Tecno Spark सीरीज के अंदर देखने को मिलेगा। अभी हाल ही में दोस्तों tecno ने अपने tecno पोवा 2 स्मार्टफोन को लॉन्च किया है और इसके बाद दोस्तों अपने Tecno Spark सीरीज को लेके आने वाला है। इस सीरीज में पहले आपको Tecno Spark 7 स्मार्टफोन देखने को मिल चुका है और अब Tecno Spark 8 स्मार्टफोन आपको जल्द ही देखने को मिलने वाला है। इस फोन के रिगार्डिंग दोस्तों कंफर्म स्पेक्स निकल कर आ चुके हैं। साथ ही गाइस ये स्मार्टफोन 13 सितंबर को लॉन्च होगा, ऐसे लीक्स निकल कर आ रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे Tecno Spark 8 स्मार्टफोन के सभी स्पेक्स की, इसकी डिजाइन की। साथ ही गाइस हम बात करेंगे कि इस फोन की प्राइस वगैरह क्या रहने वाली है। तो स्वागत आप सबका Tech Roj पर। जानकारी के लिए वीडियो में एंड तक बने रहें और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलते रहें। सो दोस्तों अगर आपका बजट है 9 से दस हजार तो tecno का ये स्मार्टफोन आप सबके लिए एक अच्छी चॉइस हो सकता है। तो जल्दी से बात करते हैं दोस्तों फोन के सभी स्पेक्स के बारे में और देखते हैं कि कैसा स्मार्टफोन ये आप सबके लिए होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस अगर हम बात करते हैं फोन की डिस्प्ले की, तो यहाँ पर आपको 6.5 इंचेस की आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिलती है जो कि एचडी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में आएगी। साथ ही गाइस यहाँ पर आपको डिस्प्ले में वाटरप्रूफ नॉच का डिजाइन देखने को मिलेगा जिसके अंदर फ्रंट फेसिंग कैमरा लगा होगा। तो इस प्राइस में दोस्तों काफी अच्छी डिस्प्ले आपको इस फोन के अंदर देखने को मिल जाती है और काफी अच्छा व्यूइंग एक्सपीरियंस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। डिस्प्ले के बाद दोस्तों अगर हम बात करते हैं फ़ोन के परफॉर्मेंस की, तो दोस्तों यहाँ पर आपको एंट्री लेवल का प्रोसेसर देखने को मिलता है जो कि होने वाला है मीडियाटेक का पी ट्वेंटी टू चिपसेट। इसके अलावा यहाँ पर आपको फोर जी बी की रैम देखने को मिलती है जो कि सिक्सटी फोर जी बी तक की स्टोरेज के साथ में आती है, जिसे आप माइक्रो कार्ड की मदद से दो सौ छप्पन जी बी तक बढ़ा सकते हैं। तो परफॉर्मेंस के मामले में दोस्तों काफ़ी ठीक ठाक स्मार्टफोन ये रहने वाला है। अगर आप नॉर्मल टास्क कंप्लीट करने के लिए स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप इस फोन की तरफ जा सकते हैं। नेक्स्ट गाइस अगर हम बात करते हैं फोन के कैमरा सेटअप की, तो रियर में दोस्तों आपको ड्यूल कैमरा सेटअप यहाँ पर देखने को मिलता है जिसका मेन सेंसर होगा 16 मेगापिक्सल का। साथ ही गाइस यहाँ पर एक नाम मात्र का कैमरा आपको देखने को मिलेगा जो कि एक वीजीए सेंसर रहने वाला है। इसके अलावा गाइस यहाँ पर आपको 8 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है जिससे आप काफी अच्छी सेल्फीज और वीडियो कॉलिंग वगैरह कर पाएंगे। तो कैमरा वाइज दोस्तों काफ़ी ठीक ठाक स्मार्टफोन ये रहने वाला है। अगर हम बात करते हैं फ़ोन की बैटरी की, तो यहाँ पर आपको 5000 थाउजेंड एम एच की एक बैटरी देखने को मिलती है जो कि 10 वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में आती है, जो कि दोस्तों इस फोन की मेन हाईलाइट भी रहने वाली है। अगर कुछ और डिटेल्स की हम बात करते हैं गाइस, तो यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट बैक साइड में देखने को मिलता है। साथ ही आपको 3.5 पॉइंट mm का ऑडियो जैक और यूएसबी टाइप सी का सपोर्ट देखने को मिलता है। tecno का ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 11 गो एडिशन पर वर्क करता है, तो काफी अच्छी स्पीड दोस्तों आपको फोर जी कनेक्टिविटी के साथ में यहाँ पर देखने को मिलेगी। अगर बात करें दोस्तों फोन की प्राइसिंग की, तो इस फोन की प्राइसिंग रहने वाली है नौ से दस हजार के बीच। इसके साथ ही गाइस ये स्मार्टफोन आपको तेरह सितंबर को इंडिया के अंदर देखने को मिल सकता है। सो गाइस ये थी सारी इन्फॉर्मेशन Tecno Spark 8 स्मार्टफोन के बारे में। आप हमें बताइए कि आप इस फोन के बारे में क्या सोचते हैं और क्या आप इस फोन को लेने में इंटरेस्टेड होंगे। अगर आपका कोई और भी कमेंट हो तो दोस्तों आप वो भी लिख सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलते रहें। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day.